दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बताने वालाओं की आपका जो मूल नवास, जाती प्रमान पत्री या फिर आय प्रमान पत्री या इसके अलावा आपका जो भी डॉकुमेंटस है जिसे आप ओनलाइन इमित्र के द्वारा बनवाते हैं दोस्तों वो आपको पता है होगा जयसे ही आप उसे वेरिफाइख करवाते है उसके बार, को पता आ जाल आदे में नए अपने मोगाल फोन प्र आजायेगा तो दोस्तों यह क्या परक्रिक निया कैसे वह आएगा किया डिटेल है इसकी हम इस वीडियो में कंप्लीडिव से बात करने वाले तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसे कि आपने अपना जाती प्रमाणपत्र अभी न्यू बनवाने के लिए इमिट से ओनलाइन करवाये था अब ओनलाइन करवाने के बाद में वह आपके तैसिल लेवल पर दस या पांच दिन में वेरिफाई होके बापस इमिट पर आ जाता जिसे आप वहां से ड पर बापस जाना पड़ता है उससे देखने के लिए बना नहीं बना तो दोस्तों आपको ऐसा नहीं करना अब आपके जो मुवाइल नंबर है उस पर वह वेरिफाई होने के बाद में दाइडेक्ट उसकी पीडिया पहुंच जाएगी तो दोस्तों यह कंप्लीट जो डिट सर्टिफिकेट आविदन के बाद लोगों को इमित्रिया विवागों के चक्कर कारने नहीं पड़ेंगे सर्टिफिकेट अप्रूबल होते ही जनादार से जुड़े हुए मुवाइल नंबर बार सब के जरिए पहुंच जाएं सूचना परद्द की विवाग ने अभी तक यह 5000 लोगों को यह सब्दा दिये अभी एक लाख लोगों के यह सब्दा देने वाली है एंड आने वाले टाइम पर एक साल में साथ लाख सर्टिफिकेट जो बने हैं उनको सरकार आपके जो आधरकार नंबर है जनाधरकार से जुड़ा हुआ यानि आपका जो मुवाइल उस पर यह आपके इमेत्र की द्वारा जो बना जाता है आपका जाती प्रमान पत्र उसकी यहां से पीडिएफ की रूप में आपको मुवाइल पर देजी जाएगे आपको बारवार इमेत्र पर जाने की जरूत नहीं पड़ेगी दोस्तों यह कंप्लीट डिटेल है जो अब आपको ऐसा करना बारवार आपको दुकान पर नहीं जाना पड़ेगा इसके अंदर तो दोस्तों अगर आपने अपना मुवल नवास यह जाती प्रमान पत्र अगर बनवाया है तो दोस्तों वह अभी बना या नहीं बना उसका अपडेट चेक करने के लिए इस्टेट प्रमान पत्र अन्य डॉकुमेंट्स यह नहीं बना तो दोस्तों यह कंप्लीट जानकारी आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके दिरूर बताना और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना एंड अमाले चैनल को सब्सक्राब करना तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद